मैंने सोचा कि शायद सिंस आप इस औरतों के बारे में इक्वालिटीज़ की बात करोगे, उनको बराबर का यहाँ दर्जा दोगे, उनको बराबर में यहाँ आधे आधा बैठाओगे, आधे यहाँ जगह रखोगे, भले
पोजीशन में भाई साहब जब हम औरत को इज्जत देते हैं।
आप बेटा बोल लो काफ़ी है, भाई साहब ना बोलो, बेटा बोल लो काफ़ी है, आपसे बहुत छोटा हूँ,
जी आपकी उम्र क्या है?
तीस का हूँ, I am thirty.
तीस है, मेरी उम्र चालीस है, तो भाई साहब कहूँगा।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं एक और नई वीडियो लेके। Dr Zakir Naik से सवाल किया एक भाई ने और बहुत ही वैलिड सवाल किया है। तो आप लोगों से गुजारिश है, आपने वीडियो पूरी देखनी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक पहुंच पहुंच सकें। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर बाद में इसके ऊपर जो है वो तज़किरा भी करेंगे।
आ, मेरा नाम नीरज ढींगरा है और काम वैसे मैं बहुत कुछ करता हूँ, लेकिन उससे आपको मेरी हकीकत पता नहीं चलेगी। पर इतना है कि एक सवाल का ही है, पर छोटे में सिर्फ इतना पूछना चाहूँगा ज़ाकिर साहब, मेरे ख्याल से आप परसों के परसों मतलब फ्राइडे को, शायद आप फ्राइडे को दोपहर को यहाँ पर आए थे, दोपहर के समय यहाँ देखने के लिए कि अरेंजमेंट कैसे चल रहे थे। मैंने सोचा कि शायद सिंस आप इस औरतों के बारे में इक्वालिटीज़ की बात करोगे, उनको बराबर का यहाँ दर्जा दोगे, उनको बराबर में यहाँ आधे आधा बैठाओगे, आधे यहाँ जगह रखोगे, भले अगर वो औरत कम है तो उनको कम से कम आगे बैठने का मौका मिलता, लेकिन उन्हें नहीं मिला। मुझे समझ में नहीं आया कि ऐसा कैसे हुआ।
भाई साहब ने अच्छा सवाल किया है। मैं जुम्मा को नहीं आया, मैं शनिचर दोपहर को आया था, कल दोपहर को, बट उसमें तो कोई तब्दीली नहीं होगी सवाल में कि मैं जब एक दिन पहले आया और इंतज़ाम देखा तो औरतें को बराबर क्यों नहीं दिए?
हाँ जी।
क्वांटिटी वाइज तो बराबर दे नहीं सकते, बराबर दिए थे, इतना बड़ा किए थे, औरतें नहीं आए तो कम कर दिए। पहले क्वांटिटी पे आऊँगा फिर पोजीशन पे आऊँगा, आऊँगा आऊँगा पोजीशन पे भी आऊँगा इंशाल्लाह, जवाब दूंगा इंशाल्लाह, आपको ही मौका दूंगा। तो पहले अगर क्वांटिटी की बात होती है तो अक्सर जब मैं तकरीर करता हूँ तो बॉम्बे के अंदर तकरीबन 25 टू 33% ख़वातीन आते हैं, तकरीबन वन फोर्थ टू वन थर्ड। मैं ओमान में गया था तो पचास फीसद ख़वातीन थे। तो मैंने कहा भाई इतना बहुत क्यों ब्लॉक करके रखे, बट अल्हम्दुलिल्लाह छः हज़ार पब्लिक, तकरीबन तीन हज़ार ख़वातीन थे। यहाँ भी काफ़ी रखे थे, कम आने की वजह से कम कर दिए। मर्द हालांकि कम अज़ कम सात आठ गुना ज़्यादा है, फिर भी दो मर्द एक औरत को सवाल। अगर हकीकत में सही हक करने का चाहिए तो मर्द के लिए छः माइक्रोफोन होना चाहिए, ख़वातीन में एक। तो ख़वातीन को मैं ज़्यादा इख्तियार दे रहा हूँ, बराबर कि नहीं? यानी ख़वातीन हालांकि सारे मजमे में फिफ्टीन परसेंट भी नहीं होंगे मेरे हिसाब से तकरीबन, यानी मर्द छः सात गुना ज़्यादा है। तो अगर बराबर हिसाब करने का है तो मर्द के माइक्रोफोन आते छः सात, औरत के एक। फिर भी मैंने कहा नहीं नहीं, मर्द के दो औरत के एक। जहाँ तक कि पोजीशन का सवाल है, पोजीशन में भाई साहब जब हम औरत को इज्जत देते हैं, जी
आप बेटा बोल लो काफ़ी है, भाई साहब ना बोलो, बेटा बोल लो काफ़ी है, आपसे बहुत छोटा हूँ,
आपकी उम्र क्या है?
तीस का हूँ, I am thirty.
तीस है, मेरी उम्र चालीस है, तो भाई साहब कहूँगा
अच्छा मैं अंकल कह लूँगा।
मेरे बेटे की उम्र सिर्फ बारह साल है,
चलो ठीक है, माफ़ किया।
क्या मैं इतना बूढ़ा लगता हूँ क्या? मेरे इल्म के ऊपर उम्र को जांचने की कोशिश मत कीजिए।
आप, आप सही पहचान रहे।
जी हाँ, और चालीस भी अब भी हुआ तीन महीने पहले। तो मैं कह रहा था कि क्यों हमने औरतों को आगे नहीं रखा, इसकी वजह थी। वजह ये है कि कैमरा दिख रहा है आपको, कम से कम सात कैमरा लगे इधर उधर घूम रहे। तो हमारा एक उसूल है कि हम ज़्यादा औरतों की नुमाइश नहीं करना चाहते। अगर क्लोज रहेंगे तो क्लोजअप जाएगा, अगर लड़की खूबसूरत होंगी शायद आप उसको देखेंगे, आप नहीं मतलब बाकी लोग, फिर हिजाब टूट जाएगा। आप समझे ना? तो हमारा उसूल है कि हम औरत को इज्जत देते, लेकिन इज्जत देते टाइम पर कोई गलत आदमी उसको घूर घूर के देखा, सपोज मेरी बहन आ जाएंगी और कोई आदमी घूर के देखेगा, मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि मेरी बहन को कौन घूर के देख रहा है, तो मैं कहूँगा कैमरा हटाओ। तो इसीलिए दूर रखा है, तो लॉन्ग शॉट, लॉन्ग
मैं यही सोच रहा था कि डाइस में भी एक औरत होनी चाहिए, वो भी नहीं है।
वही बोलूँगा मैं, वो भी सवाल का जवाब दूंगा, डाइस का भी जवाब दूंगा। जब लॉन्ग शॉट होता है तो हमारा उसूल रहता है कि ख़वातीन को दूर से दिखाना। और हमने एक सैटेलाइट चैनल शुरू किया, पीस टीवी। जब ख़वातीन को क्लोजअप दिखाते तो तीन सेकंड से ज़्यादा नहीं दिखाते, तो कुरान में लिखा है ना कि घूरो मत। तो इसीलिए हमारे उसूल ख़वातीन को हिफाजत करने के लिए, नहीं तो आप देखेंगे ना फैशन टीवी, जूम टीवी देखते,
हाँ जी,
जूम टीवी पे देखते क्या करते,
जूम कर देते हैं।
हाँ जूम इन करते, हम जूम आउट करते, हम जूम आउट करते, वो जूम इन करते, यही फ़र्क है। हम ख़वातीन की इज्जत करते, लेकिन साथ साथ उनको स्क्रीन भी दिए हुए, स्क्रीन है ना, मुझसे बड़ा उधर नज़दीक है स्क्रीन, तो और साफ देख सकते मुझे, आप समझ रहे ना, वो मुझे और साफ देख सकते। यहाँ तक कि खातून का सवाल या स्टेज के ऊपर, हमारे इदारे में इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन में दस खवातीन है जो तकरीर करते हैं, लेकिन जब वो तकरीर करते सिर्फ औरत सुनते। हम नहीं चाहते कि वो तकरीर करते टाइम पे गैर मर्द उनको घूरे। तो जब वो तकरीर करते, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बीवी, मेरी बीवी जो है माशाअल्लाह अमेरिका में तकरीर की है, कनाडा में की है, सऊदी अरेबिया में की है, दुबई में की है, श्रीलंका में की है, मलेशिया में, सिंगापुर में, माशाअल्लाह हज़ारों ख़वातीन हैं, तकरीर की है, मजमा बड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन हम नहीं चाहते कि तकरीर करते वक्त हम हिजाब को मेंटेन करते, जब और भी मर्द है तो तकरीर कर सकते हैं, तो इसीलिए हम उनकी शूटिंग नहीं करते, आप समझे ना। तो इसीलिए islam में इज्जत दी गई औरत को। और यहाँ स्टेज के ऊपर भी इंटरमिंगलिंग होएगा ना, इंटरमिंगलिंग होएगा, यहाँ भी स्टेज पे कैमरा क्लोजिंग जाएगा, आप समझे ना। तो इसीलिए हम ख़वातीन की इज्जत करते। लेकिन अगर सिर्फ ख़वातीन है ऑडिटोरियम में तो माशाअल्लाह एक क्या दस ख़वातीन स्टेज पे बैठते और लंबी लंबी तकरीर करते पूरे दिन के लिए, कोई एतराज़ नहीं, लेकिन सिर्फ ख़वातीन सुने। तो इसीलिए हम चाहते हैं कि हमारे ख़वातीन को हम इज्जत दे। ये इज्जत देने के लिए और महफूज रखने के लिए तरीका islam ने तैयार किया है। Hope that answers the question.
तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। इसमें जो है एक भाई ने जो है वो सवाल किया Dr Zakir Naik से और बड़ा सोच समझ के उन्होंने जो है ना ये पॉइंट ढूंढा। मतलब मैं भी इनके पॉइंट से इम्प्रेस हुआ, ये नहीं कि उनके सवाल से, क्योंकि सवाल तो जाहिर है फिर बाद में Dr Zakir Naik ने उनको बड़े अच्छे तरीके से जो है वो एक किस्म का चुप भी करवाया और उनके सवाल का जवाब भी दिया। सवाल उनका जो है वो ये था कि मतलब आप लोग जो है वो औरत को मतलब अगर इतनी ही इज्जत देते हैं, इतना हकूक इतने देते हैं, तो आप लोग जो है वो औरत को मतलब जो आपने ख़वातीन का जो जलसा है उसको क्यों नहीं आप आगे लेके आए, उनको पीछे और मर्दों को जो है वो आगे आपने रखा हुआ है। और फिर बाद में वो कहते हैं कि जी आपने डाइस पे भी कोई औरत नहीं रखी हुई। इसका जवाब जो है वो Dr Zakir Naik ने बिल्कुल दिया। उन्होंने कहा हम जो है वो हिफाजत के लिए, मतलब औरत की हिफाजत के लिए जो है ये चीज़ें नहीं सरंजाम देते हैं। और इस चीज़ में अगर मैं आप लोगों को ऐड करके बताऊं, ये बहुत बड़ी गलतफहमी आजकल की ख़वातीन के माइंड में जो है ना वो चल रही है। इन्होंने ना दो चीज़ों को जो है ना वो सेम कर दिया हुआ है, मतलब दो चीज़ों को इकट्ठे कर दिया हुआ है, हिफाजत और पाबंदी। उनको ये लगता है कि जो बंदा जो है वो हम पे पाबंदी लगा रहा है ना, वो हम पे गलत कर रहा है, हालांकि वो उसकी जो है हिफाजत कर रहा है। मर्द जो है वो उसकी हिफाजत कर रहा है, लेकिन ये है कि औरत को ये लगता है कि ये बंदा जो है मतलब तंग ज़हन का है, मतलब ये पाबंदी लगाता है मेरे पे, ये पाबंदियां लगाता है, ये इधर नहीं जाना उधर नहीं जाना, ऐसे नहीं करना वैसे नहीं करना, हिजाब करना है, निकाब करना है, बुर्का पहनना है, ये सारी चीज़ें जब मर्द एक औरत को इंस्ट्रक्शंस, इंस्ट्रक्शंस करता है तो उसको ये लगता है कि ये मेरे पे पाबंदियां लगा रहा है, इसकी तंग नज़र है, इसको मेरे पे यकीन नहीं है, इसको शक है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं होती। अगर कोई मर्द किसी औरत को ये इंस्ट्रक्शंस करता है तो वो उसकी खुद की हिफाजत के लिए करता है, क्योंकि जिस तरह से एक मर्द को इस माशरे का, किसी भी माशरे का पता होता है, उस तरह से औरत को कभी भी नहीं पता हो सकता और ना वो उस तरह से जो है वो जान सकती है। मर्द की नज़र हमेशा जो है वो पहचान लेती है। वैसे तो ये भी कहा जाता है कि औरत की नज़र बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, वो हर मर्द की नज़र को पहचान जाती है। लेकिन ये है कि मर्द जो है वो बाहर माशरे में जाके हर चीज़ एक्सपीरियंस कर चुका होता है, उसने हर चीज़ देखी होती है, इसलिए वो कह, वो चाहता है कि जो उसकी सबसे प्यारी खातून उसके घर में है या उसकी जो बहन है, उसकी जो माँ है, उसको कोई उस तरह से जो है वो ना देखे जिस तरह बाहर माशरा एक औरत को देखता है। अगर कोई मुआशरा ख़राब है तो, नहीं तो वो मतलब।
सारे मुआशरे सेम नहीं होते। वैसे आजकल जो है वो मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया हुआ है इन चीज़ों में, लेकिन ये है कि अगर कोई पाबंदी लगा रहा है, कोई वो रिस्ट्रिक्शंस लगा रहा है उसके ऊपर, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसके ऊपर शक करता है, वो उसकी हिफाजत करता है। ये आजकल बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ जो है वो ये क्रिएट कर दी गई हैं, फैलाई गई हैं, खुद मतलब क्रिएट की गई हैं कि ये औरतों के ज़हन में ये चीज़ डाली गई है। जिस तरह से हमारा औरत मार्च होता है, इसमें ये चीज़ें डाली गई हैं, बुरखा नहीं पहनना और ऐसे नहीं करना, जो आपका दिल करना है वो आपने करना है, और नारे बेहुदा किस्म के नारे निकाल दिए गए हैं। जो औरतें मतलब जिन औरतों का इस तरफ माइंड भी नहीं था वो भी उस तरफ जाना शुरू हो गई हैं। लेकिन इस दफ़ा इस मार्च में, औरत मार्च में एक चीज़ बहुत अच्छी हुई है। इस औरत मार्च में जो है ये एक मतलब जो हमारी पर्दादार खातून है, पर्दादार ख़वातीन है, उन्होंने भी मार्च निकाला है और उन्होंने जो है राइट स्लोगन्स जो हैं, जो वाकई में ही औरत को जो हकूक़ मिलने चाहिए उनके बारे में उन्होंने बात की है, उसको जो है वो ऊपर लेके आए हैं बापर्दा हो के, बिल्कुल बुरखा नकाब और हर चीज़ उन्होंने मतलब जो islam के मुताबिक है वो करके तो फिर उन्होंने मार्च किया। ऐसा मार्च करें तो किसको कोई मसला हो सकता है, मतलब हमें तो कोई मसला नहीं हो सकता। लेकिन आप मतलब इस तरह का मार्च करें जिसमें मतलब बेहुदा कपड़े और बेहुदा स्लोगन्स और मतलब हरकत हो रही हैं, वहाँ पे स्मोकिंग चल रही है औरतों की, तो ये चीज़ें अगर चलेंगी तो फिर तो मतलब जो एक साहबे समझ है इंसान, वो तो ये चीज़ बुरी समझेगा। और इस चीज़ को जो है ना वो जो औरतें समझदार हैं, जो औरतें islam को जानती हैं, वो इस औरत मार्च को जो है वो गलत करार करती हैं, वो खुद ही इस चीज़ को गलत समझती हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।